नमस्कार, पब्लिक नियूज में आपका स्वागत है, मैं हूँ कुमार अमिताव कंड़ोज के इत्र समाजवादी पार्टी के लिए बुरा सपना सावित होने जा रही है जिस तरीके से पुष्पराज जैन और पप्पी जैन और उनके भाई अतुल जैन को आयकर विभाग उठाकर कानपूर ले गई है पुष्टास करने के लिए उससे यह सावित होता है कि निश्चित रूप से बहुत ही खास दस्तावेज उनके हाथों में लग गए हैं और अब उनका बचपाना एकदम मुश्किल है उनके घर से पहले ही दो करोड कैश इसके अलावा दस करोड के फरजी एंट्रीज के पेपर मिल चुके हैं मिडल इस्ट में चालिस करोड रुपे इन्वेस्टमेंट के दस्तावेज भी मिले हुए हैं इन सबसे अब पुश्पराज जैन का बचना तो मुश्किल ही लग रहा है लेकिन इसका सबसे ज्यादा असर जो पढ़ने जा रहा है वह समाजवादी पार्टी पर समाजवादी पार्टी के लिए समाजवादी इत्र उन्होंने बनाया था अब वह इत्र जो है समाजवादी पार्टी के लिए शायद दुर्गंध का काम करेंगी समाजवादी पार्टी के नेता अखलेश यादो इतने बेचैन हो गए हैं कि वह सीधा भाजपा सरकार पर आरूप लगाने पर उतराये हैं उन्होंने साफ साफ कहा कि भाजपा अल्प संख्यों कोई खिलाब हो गई है क्योंकि यह जैन समाज के ऊपर छापा पड़ा है गौर्टलब है पुष्पराज के ठीक पहले प्यूश जैन के हाँ भी छापा पड़ा था पहले तो समाजवादी पार्टी को लगा कि यह कोई तुक्का है लेकिन उसके बाद दुबारा छापा पड़ा तो यह बिल बिला पड़े प्यूश जैन के आँ छापा पड़ा तो उल्टे भाजपा के उपर आरूप लगाया गया कि प्यूश जैन तो भाजपा के आदमी है अब पुश्पराग जैन सपा के MLC ठेहरे इनसे कैसे प्रिंट छुड़ाय जाए हो सकता है कि पूश्पराग के बाद अखलेश यादो को भी पूश्पराग के लिए बुलाया जा सकता है इसका असर सपा के चुनाव पर पड़ेगा अखलेश यादो अब बुखर होकर के भाजपा के विरोध पर उतारूर गया उन्होंने साफ साफ कहा है कि भाजपा अल्प संक्रकों के खिलाफ है जैन समाज के खिलाफ है उन्होंने किसानों के मुद्दे को ले करके सिख समाज की और इंगित करते हैं कहा कि भाजपा ने सिख समाज को भी नुक्सान पहुंचाने की कोशिश किया है उनका अपमान किया ह जिस तरीके से अखलेश यादो जाती को पकड़ करके इस चुनाओ की नईया पार लगाने की कोशिश कर रहे हैं उससे यह लगता है कि इस बार चुनाओ बिल्कुल ही निम्निस्तर पर आ जाएगा जातीगत आधार पर चुनाओ का प्रचार करना सभी जानते हैं कि इसकी मनाई है लेकिन अखलेश यादो बार बार ब्रह्मन समाज को मनाने के लिए उन्होंने अभी एक परश्राम की मूर्ती का उद्घाटन किया था जैन समाज को अब वो अलग से निकाल करके उसके खिलाब भाजपा को बता रहे हैं सिक्स समाज को अलग करके बता रहे हैं इससे ऐसा लगता है कि चुनाओ का मंजर ही बिल्कुल निम्निस तरफ पर चला जाएगा भाजपा दूसरी तरफ अखलेश यादों को ऊपर चुट की ले रही है उनका कहना है कि अखलेश यादों अब चुनाओ कैसे लड़ेंगे क्योंकि जिन लोगों पर च्छापे पड़े हैं और जिनके यहां से धन बरामद हुआ है दरसल वह धन सपा इलेक्शन्स में यूज करने वाली थी बहराल आने वाल समय में पता चलेगा कि सपा और भाजपा किसको जनता कितना महत देती है धन्यवाद जहन